तो hello everyone, welcome back to our channel. इस वीडियो में बात करने वाले हैं TCS की न्यू हायरिंग के बारे में। तो यहाँ पे TCS की तरफ से न्यू वैकेंसी का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, जिसके लिए ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो फिर मेल हो या फीमेल, दोनों ही कैंडिडेट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। साथ ही में यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या है, हर एक इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में डिलीवर हो जाएगा। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिल पाए। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। अगर आप बहुत सारी जॉब्स के लिए अप्लाई करते हैं और आपको कोई रिवर्ट बैक नहीं मिलता है तो आपको इस वाली वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन जरूर कर लेना चाहिए, जहां पे आप देख सकते हैं हरमन, जेनपैक्ट, TCS, कॉग्निजेंट जैसी टॉप एमएनसी कंपनी की जॉब अपडेट यहां से आप सभी को मिल जाती है और जॉब आपको मिल जाती है। करना सिंपल ये है कि यहाँ पे आपको Registration Now पे क्लिक करना है। Registration Now पे क्लिक करने के बाद अपनी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन को आप फिल करेंगे और अपना रिज्यूमे यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। और पूरा प्रोसेस आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, कोई भी चार्जेस आपको पे करने की जरूरत नहीं है। तो फ्री में आप सभी सर्विसेज का बेनिफिट यहाँ पे ले सकते हैं। इससे बेनिफिट आपको ये होगा कि डायरेक्टली आपकी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग जॉब अपडेट आना स्टार्ट हो जाएंगे, वो भी आपके मेल पे। और वहां से अगर आप अप्लाई करेंगे तो रिवर्ट बैक मिलने के चांसेस ज्यादा होते हैं, जिससे कि आपको जॉब मिलने में काफी हेल्प हो जाएगी। बहुत सारे कैंडिडेट को इसकी हेल्प की वजह से जॉब मिली है, तो आप भी इस चीज का बेनिफिट ले सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने का लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे TCS की वैकेंसी के बारे में। तो TCS की तरफ से ऑफिशियल रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है, तो जो भी इंटरेस्टेड एलिजिबल कैंडिडेट है वो TCS की ऑफिशियल रिक्रूटमेंट वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करवा सकते हैं। एनी अदर मोड अगर आप यूज करेंगे तो आपके एप्लीकेशन फॉर्म को कंसीडर नहीं किया जाएगा एंड उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा, इसलिए आप इसकी ऑफिशियल रिक्रूटमेंट वेबसाइट से ऑनलाइन ही अप्लाई करें। बाकी की डिटेल्स वगैरह आप सभी को यहाँ पे दी गई है, तो इसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पे नीचे आपको टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाएगी, यानी कि TCS की कंपनी की इन्फॉर्मेशन आप सभी को यहाँ पे दी गई है। तो TCS के बारे में ऑलरेडी आप सभी जानते ही होंगे। साथ ही में अगर बात करें पोस्ट एंड वैकेंसीज के बारे में तो यहाँ पे 1500 प्लस वैकेंसी निकाली गई है, यानी ऑल ओवर इंडिया के लिए 1500 प्लस वैकेंसी है, तो काफी अच्छी वैकेंसी निकाली गई है। अगर बात करें name of post and department के बारे में तो यहाँ पे टू टाइप की आपकी वैकेंसी रहेंगी। एक आपकी रहने वाली है बीपीएस यानी बिजनेस प्रोसेस सर्विसेज, दूसरा आपकी रहेगी IT यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो दोनों अलग अलग डिपार्टमेंट में वैकेंसी रहेंगी, दोनों के लिए क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया भी अलग है। तो आपको ये समझ लेना है कि आपका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया कौन सी Job profile से मैच होता है, उसके बाद ही आप इसके लिए अप्लाई करें। अगर डायरेक्टली आप अप्लाई कर देंगे तो फिर कोई प्रॉब्लम हो जाएगी और आपको वहां से रिवर्ट बैक नहीं मिलेगा। Eligibility Criteria में बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे एज लिमिट। तो ऐसे कैंडिडेट जिनकी एज 18 साल है या 18 साल से अधिक हो चुकी है, वो सभी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात आती है तो देखिए यहाँ पे कोई भी कैंडिडेट जो भी इसके लिए अप्लाई करना चाहता है वो ग्रेजुएट होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि दो पोस्ट आपको दे रखी है, एक बीपीएस दे रखी है, एक IT दे रखी है।
अब अगर मैं IT के लिए बात करूं तो यहाँ पे टेक्निकल बैकग्राउंड से आपने अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपने कंप्यूटर साइंस से कर रखी है, IT से कर रखी है, या बीटेक आपने कर रखा है, एमटेक आपने कर रखा है, तो आप IT के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट अगर जैसे सिंपल आपने बीए कर रखा है, बीकॉम कर रखा है, या सिंपल आपने बीएससी कर रखा है, तो आप बीपीएस की जॉब के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं। बाकी की पोस्ट के लिए आप इस तरीके से अप्लाई नहीं कर सकते। तो आपको ये यहाँ पे क्लियर होना चाहिए कि आप कौन सी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया के साथ कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर बात आती है एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो ऑलरेडी मैंने आपको क्लियर कर दिया है। और फिर लास्ट में बात आती है यहाँ पे पे स्केल कि कितनी हमें Salary मिलती है। तो मिनिमम यहाँ पे 42,000 से लेके 71,000 पर मंथ एक्सपेक्टेड आपको Salary मिल जाती है। तो काफ़ी अच्छी खासी आपको Salary स्टार्टिंग में ही मिल जाती है। जॉब लोकेशन की बात करें तो अक्रॉस इंडिया आपको जॉब लोकेशन मिल जाती है। साथ ही में work from home and office दोनों ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। डिपेंड करता है कि कहाँ पे कौन सा ऑप्शन आपको दिया जा रहा है। फिर जॉब टाइप की बात करें तो फुल टाइम परमानेंट आपकी जॉब रहती है, तो अच्छी खासी आपकी जॉब रहेगी। साथ ही में फ्रेशर एंड एक्सपीरियंस दोनों कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में केवल आपका इंटरव्यू होता है और जब आप इंटरव्यू क्वालिफाई कर लेते हैं तो फिर आपका डॉक्यूमेंटेशन होता है। काफ़ी कैंडिडेट एप्लीकेशन फीस के बारे में पूछते हैं, तो यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये who can apply, तो ऑल ओवर इंडिया से कोई भी male and female candidate apply कर सकता है। अप्लाई करने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों कैंडिडेट को ऑप्शन दिया गया है। और साथ ही में अगर बात करें तो अप्लाई करने के लिए आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके लॉगिन करके आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स मेंशन की गई हैं, तो ट्वेल्थ ऑफ जुलाई से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और 28 अगस्त 2023 तक आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। फिर काफ़ी कैंडिडेट पूछते हैं कि इसका इंटरव्यू कब होगा, तो आप सभी को बता दें कि पहले प्रोसेस होता है अप्लाई करने का और अप्लाई करने के बाद फिर प्रोसेस स्टार्ट होता है आपके एप्लीकेशन फॉर्म का शॉर्ट लिस्टेड होने का। जब आपका एप्लीकेशन फॉर्म शॉर्ट लिस्टेड होता है, Job profile से मैच होती है आपकी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया, तो आपको एचआर टीम की तरफ से मेल या व्हाट्सएप के थ्रू कंफर्म कर दिया जाता है कि आपको इस डेट को इंटरव्यू को इस लोकेशन पर आना है या फिर आपका वर्चुअल इंटरव्यू होगा, उसके अकॉर्डिंग आपको कंफर्म कर दिया जाता है। यहाँ पे कुछ दी गई है इंपॉर्टेंट लिंक्स, तो ऑनलाइन अप्लाई करने की लिंक भी आप सभी को दी गई है। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए स्क्रीन पे दिख रही वेबसाइट को गूगल में सर्च करें, आगे का प्रोसेस आपको बताते हैं। आप जो भी डिवाइस यूज कर रहे हैं, चाहे आपके पास मोबाइल हो, लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो, आप इसमें गूगल ब्राउजर ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको सर्च करना होगा study for dreams dot in. तो ये वेबसाइट जैसे ही आप सर्च करेंगे सबसे पहले आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा, जहां पे आपको लिंक मिलेगी study for dreams learn for future. First वाली जो लिंक आपको दिख रही है, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस वेबसाइट का आपको दिखाई देता है, जहां पे आप देख सकते हैं TCS recruitment 2023 fresher hiring apply now. In case अगर आपको ये नोटिफिकेशन यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलता है तो राइट साइड टॉप में एक सर्च का बटन दिया गया है, जहां पे आप TCS सर्च करके भी इस वैकेंसी को फाइंड कर सकते हैं। जैसे ही आप नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे, इसकी डिटेल नोटिफिकेशन आपके सामने ओपन हो जाती है। वैसे तो ऑलरेडी मैंने आप सभी के साथ पूरी इंफॉर्मेशन शेयर कर दी है, बट अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप यहाँ पे कंफर्म कर सकते हैं। जैसे ही आप इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलेगा click here for apply online form. तो फर्स्ट वाली लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। फर्स्ट वाली लिंक पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आता है welcome about TCS next step. तो यहाँ पे Registration Now का ऑप्शन आप सभी को दिख जाता है। Registration Now पे आपको क्लिक करना। दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, एक IT एक बीपीएस। आईटी के कौन अप्लाई कर सकता है, बीपीएस के लिए कौन अप्लाई कर सकता है, वो ऑलरेडी मैं आप सभी को बता चुका हूं। तो जो कैंडिडेट आईटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं वो आईटी एंड बीपीएस दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बट जो कैंडिडेट केवल बीपीएस के लिए अप्लाई कर सकते हैं वो आईटी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। अब मैक्सिमम जो कैंडिडेट होते हैं वो बीपीएस के लिए अप्लाई करने वाले होते हैं। वैसे अप्लाई करने का दोनों का प्रोसेस सेम है, तो यहाँ पे मैं आपको बीपीएस के बारे में बताता हूँ। तो देखिए बीपीएस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप बीपीएस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने सबसे पहले कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होता है। इससे पहले क्या होता था कि बहुत सारे फेक रजिस्ट्रेशन हुआ करते थे TCS की वेबसाइट पे, जिसकी वजह से अभी TCS ने आपकी ईमेल आईडी वेरिफिकेशन वाला यहाँ पे कुछ सिस्टम ऐड कर दिया है कि सबसे पहले आपको अपने ईमेल आईडी का वेरिफिकेशन देना होगा, जिससे कि कोई भी फेक रजिस्ट्रेशन ना हो। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए रहता है। इसमें बहुत बार कैंडिडेट को काफी टाइम लग जाता है, तो आप कंटिन्यू दो चार बार इस पर क्लिक ना करें, सिर्फ एक बार अपना ईमेल एड्रेस डालें और डालने के बाद गेट ओटीपी पे क्लिक कर दें। इसके बाद थोड़ी देर वेट करेंगे और वेट करने के बाद आप देखेंगे कि आपकी ईमेल आईडी पे आपको ओटीपी रिसीव हो जाएगा और उस ओटीपी को एंटर करके आप सब प्रोसीड कर देंगे। तो बाकी का प्रोसेस बहुत ही सिंपल एंड ईजी रहता है, वो मैं आगे आपको बता देता हूं। इसके बाद जैसे ही आप इसे सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है जिसमें अदर वेरिफिकेशन का ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। यहाँ पे क्या है कि आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट फोर डिजिट आपको एंटर करने होते हैं ऑथेंटिकेशन पर्पज के लिए। तो लास्ट जो भी आधार कार्ड के फोर डिजिट हैं वो आप यहाँ पे एंटर कर दें और इसके बाद अपना first name, last name, middle name जो भी आपके पास है, डेट ऑफ बर्थ, वो आप डालेंगे एंड I agree पे क्लिक करके प्रोसीड कर देंगे। वो यहाँ पे फिल कर दिए, सिर्फ आपको एग्जांपल देने के लिए I agree पे क्लिक करूंगा। फिर यहाँ पे आपके सामने कुछ प्राइवेसी नोटिस आएगा, इसे एग्री पे क्लिक कर देना। एग्री पे क्लिक करके प्रोसीड पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे पर्सनल डिटेल्स आप सभी को दिखा देगा। यहाँ पे टाइटल जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो जेंडर भी आपको इसी के अकॉर्डिंग दे देगा। तो जेंडर सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, इंस्टीट्यूट नंबर आप सॉरी इंस्टीट्यूट नेम आपको डाल देना है। फिर क्वालिफिकेशन यहाँ पे डाल देंगे, ईयर ऑफ पासिंग आपको पूछेगा कि क्वालिफिकेशन क्या है, वो भी क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। ईयर ऑफ पासिंग आपको पूछेगा कि कौन सी ईयर में आपने पास किया है, तो वो आपको डाल देना है। साथ ही में सोर्स टाइप आपको पूछेगा कि आपको किस सोर्स से इस जॉब के बारे में पता चला, तो डायरेक्ट एप्लीकेंट भी आप डाल सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आप चाहें तो यूट्यूब यहाँ पर डाल सकते हैं, सोर्स नेम यूट्यूब, तो यूट्यूब यहाँ पर डाल के फिर नियरेस्ट TCS ऑफिस जहाँ पे आपका इंटरव्यू वगैरह कंडक्ट हो सकता है और वहाँ से आपको आपका हो सकता है हायरिंग ऑफिस भी आपको इसी को फिर माना जाए। तो यहाँ पे जो भी आपका नियर बाय TCS ऑफिस है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे, जो भी आपका है।
वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे कोई भी सेलेक्ट कर लिया रैंडमली, तो वो भी आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर इसके बाद अपना प्रोफाइल पासवर्ड आपको यहाँ पे क्रिएट करना है, जिससे कि फ्यूचर में जब भी आपको उसका स्टेटस देखना हो या कोई भी चीज़ चेक करनी हो तो ये पासवर्ड डाल के ही आपको एंटर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड डाल लेंगे, सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको ऐड करना है, फिर उसका आंसर देना है और यहाँ पे कैप्चा को फिल कर देंगे। और ये कैप्चा फिल करने के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन होता है वो कंप्लीट हो जाता है और जो आपकी आईडी होती है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाती है। फिर उसके बाद कभी भी आप लॉग इन करके उसका स्टेटस चेक कर सकते हैं, उसे ट्रैक कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन को, सारी चीजें आप सभी को वहां पे दिखा देगा। तो ये प्रोसेस है TCS के लिए अप्लाई करने का। आप देख सकते हैं मैं TCS की ऑफिशियल रिक्रूटमेंट वेबसाइट से आप सभी को ये पूरी इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ। और जब आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो लॉगिन का ऑप्शन आपको मिलता है, जिसमें आपकी ईमेल आईडी पासवर्ड आप एंटर करके कैप्चा टेक्स्ट डालेंगे और लॉगिन कर देंगे। तो जिस आईडी से आपने रजिस्ट्रेशन किया है उसी आईडी से आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। जो भी पासवर्ड आपने क्रिएट किया है वो पासवर्ड आप यहाँ पे डालेंगे, फिर यहाँ पे ओपन आपका हो जाता है। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। पूरी प्रोसेस मैंने आप सभी के साथ शेयर कर दिया कि कैसे आपको अप्लाई करना है। साथ ही में जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि अगर आपको जॉब ना मिलने से काफी ज्यादा परेशान है और अप्लाई करते हैं बट रिवर्ट बैक नहीं मिलता है, तो आपको इस वेबसाइट पर जरूर से रजिस्ट्रेशन कर लेना है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि इसका बेनिफिट ले रहे हैं। पूरी तरह से फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी चार्जेस आपको यहाँ पे पे नहीं करने हैं। सिंपल अपना इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिलअप करेंगे और उसके बाद अपना रिज्यूमे अपलोड कर देंगे और डायरेक्टली आपको जॉब अपडेट आना स्टार्ट हो जाएगा। मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से जाके आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस जरूर कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाले जॉब अपडेट के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।